तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से हम लोग अपने पिछले पाठ्यक्रम की ओर लौटेंगे और जिस प्रकार से डेली बेसिस पर जो क्लास चल रहा था, सुबह में सात बजे ऑनलाइन टेस्ट वाला क्लास चलता था, शाम में साढ़े छः बजे मॉडल पेपर वाला क्लास चलता था, दोपहर में एक बजे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का प्रैक्टिस वाला क्लास चलता था। तो जितने सारे भी क्लास चल रहे थे अब रेगुलर बेसिस पे चलते रहेगा, क्योंकि इधर दो तीन दिन बीच में जब Bihar Board ने अपना ऑफिशियल मॉडल पेपर जारी किया तो दो तीन दिन टाइम इधर उधर हो गया, जिसके कारण टाइम मैनेज नहीं हो पा रहा था, क्योंकि आपको मॉडल पेपर के बारे में जानकारी भी देना था। बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे थे जिनसे मॉडल पेपर Download नहीं हो रहा था, उनको भी देखना था, प्लस में आपको मॉडल पेपर का सॉल्यूशन भी देना था, सारे objective question और सब्जेक्टिव क्वेश्चन का। तो हम आपको धीरे धीरे करके सारे मॉडल पेपर का सॉल्यूशन दे रहे हैं, दो तीन दिन के अंदर में हम आपको सारे मॉडल पेपर का सॉल्यूशन दे देंगे। तो चलिए फिलहाल हम लोग आज का क्लास देखेंगे और डेली बेसिस पे आप लोग क्वेश्चन का रिवाइज करते रहिएगा, हमारे क्लास के साथ जुड़ते रहिएगा, क्योंकि जो आप रिवाइज कर रहे हैं, जो हमारे साथ आप लोग क्वेश्चन का रिवाइज करते हैं, यही आपको एग्जाम में सबसे अधिक काम आएगा। यदि आप लोग एग्जाम हॉल में बैठे तो ये नहीं लगना चाहिए कि मुझे यह वाला क्वेश्चन नहीं बताया गया है। तो चलिए जल्दी से आप लोग टेस्ट देने के लिए रेडी हो जाइए, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, सभी लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और जल्दी से लाइव चैट में एक्टिव हो जाइए ताकि एक एक क्वेश्चन का आप लोग आंसर दे सकें। चलिए तो पहला नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था। 15 मार्च 1950 को कि 15 सितंबर 1950 को कि 15 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन को, किनमें से कोई नहीं। पहला का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, भारत में योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950 को किया गया था। पहला का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है। राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? वित्त मंत्री की प्रधानमंत्री की राष्ट्रपति? बताइए दूसरा का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान रखिएगा, राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री, दूसरा का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि कृषि कार्य में महिलाओं की कुल भागीदारी कितनी होती है? ठीक है, कृषि कार्य में महिलाओं की कुल भागीदारी कितनी होती है? तो ध्यान रखिएगा, कृषि कार्य में महिलाओं की कुल भागीदारी 40% होती है, यानी कि 60% भागीदारी पुरुषों की होती है, तो 40% भागीदारी महिलाओं की भी होती है। तीसरा का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन कह रहा है, जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कि बागमती परियोजना बिहार के किस जिले से शुरू हुआ। जितने सारे भी क्वेश्चन हम आपको इस लाइव टेस्ट में बताएंगे, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होंगे। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके मॉडल पेपर में भी दिए गए हैं, जो कि Bihar Board की तरफ से जारी किया गया है, और इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी पूछे जाएंगे, इसलिए आप लोग एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखते जाइएगा। और यदि आप लोग डेली बेसिस पर हमसे क्लास कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि जितने सारे भी क्वेश्चन हम आपको यहाँ पर रिवाइज कराते हैं, सेम यही क्वेश्चन आपके Bihar Board के मॉडल सेट में भी दिया गया है, जो कि Bihar Board की तरफ से जारी किया गया है। तो यदि आप लोग डेली बेसिस पे क्लास कर रहे हैं तो ठीक है, यदि डेली बेसिस पे क्लास नहीं कर रहे हैं तो मेरा एक एक क्लास करिए, एक भी क्लास को मिस मत करिए। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन है कि बागमती परियोजना बिहार के किस जिले में शुरू हुई? तो ध्यान रखिएगा, बागमती परियोजना सीतामढ़ी में शुरू हुआ था। चौथा का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन है कि बिहार में विनाशकारी भूकंप कब आया था?
बिहार में विनाशकारी भूकंप कब आया था कि जिस भूकंप के कारण बिहार में बहुत अधिक जान माल की क्षति हुई थी? 1924 में, उन्नीस सौ चौंतीस में, उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ सत्तासी में। बताइए पांचवा का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान रखिएगा बिहार में विनाशकारी भूकंप उन्नीस सौ चौंतीस में आया था। पांचवा का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसमें सामाजिक विभाजन का आधार देखने को नहीं मिलता है? ठीक है, निम्नलिखित में से किसमें सामाजिक विभाजन का आधार देखने को नहीं मिलता है? संप्रदायवाद में कि क्षेत्रीयवाद में कि भाषावाद में कि नस्लवाद में? तो ध्यान रखिएगा नस्लवाद में सामाजिक विभाजन का आधार देखने को नहीं मिलता है। छठा का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। सातवां नंबर क्वेश्चन है कि गरीबी के कुचक्र को किसने परिभाषित किया है? गरीबी के कुचक्र को किसने परिभाषित किया है? तो आप लोग ध्यान रखिएगा गरीबी के कुचक्र को रेगनर नर्क्स ने परिभाषित किया है। सातवां का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, रेगनर नर्क्स। चलिए सातवां का ए नंबर ऑप्शन। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन है कि प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत निम्न में से किसे शामिल किया जाता है? प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे शामिल किया जाता है? आयकर को कि उत्पाद कर को कि बिक्री कर को? तो ध्यान रखिएगा प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आयकर को शामिल किया जाता है। आठवां का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे, किस देश ने स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का नारा दिया? ठीक है, वह कौन सा देश है जिसने स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का नारा दिया? इंग्लैंड के, अमेरिका के, फ्रांस के, स्विट्जरलैंड। तो ध्यान रखिएगा नौवां का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, स्विट्जरलैंड। यानी कि स्विट्जरलैंड ही एक ऐसा देश था जिन्होंने स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का नारा दिया। चलिए अब दसवां नंबर क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय आय का सर्वप्रथम अनुमान किसने लगाया था? भारत का राष्ट्रीय आय का सर्वप्रथम अनुमान किसने लगाया था? तो हम आपको यह क्वेश्चन पहले भी बता चुके हैं कि दादा भाई नौरोजी ने राष्ट्रीय आय का सर्वप्रथम अनुमान लगाया था। दस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि बिहार के किस जिले में रेलवे चक्का निर्माण उद्योग स्थापित किया गया है? यानी कि बिहार के कहाँ पर, बिहार के कौन से जिले में रेलवे का चक्का का निर्माण किया जाता है? जो रेल का चक्का होता है, जो ट्रेन का चक्का होता है, उसका निर्माण किया जाता है। तो ध्यान रखिएगा ग्यारह का बी नंबर ऑप्शन सही होगा कि छपरा में रेलवे चक्का निर्माण उद्योग स्थापित किया गया है। ग्यारह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन है कि व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? व्यावसायिक बैंक जितने सारे भी हैं उन सभी बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? बताइए, उन्नीस सौ छियासठ के, उन्नीस सौ उनहत्तर के, उन्नीस सौ पचहत्तर के, उन्नीस सौ अस्सी। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था। बारह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला नंबर प्रश्न देखेंगे कि भाषाई आधार पर बनने वाला प्रथम राज्य कौन है? भाषाई आधार पर बनने वाला प्रथम राज्य कौन है? बिहार के, झारखंड के, उत्तराखंड के, आंध्र प्रदेश। तेरह का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान रखिएगा तेरह का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि भाषाई आधार पर बनने वाला प्रथम राज्य आंध्र प्रदेश है। तेरह का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि रंग भेद की नीति के विरुद्ध आवाज उठाने वाला पहला व्यक्ति कौन था?
रंग भेद के नीति के विरुद्ध आवाज उठाने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो ध्यान रखिएगा आप लोग चौदह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा कि रंग भेद के नीति के विरुद्ध आवाज उठाने वाला पहला व्यक्ति मार्टिन लूथर किंग था। चौदह का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। हम जैसे ही क्वेश्चन पढ़ते हैं आप लोग नीचे लाइव चैट में आंसर बता दीजिएगा और वीडियो के अंत में आप लोग जरूर बताइएगा कि आपका कितना क्वेश्चन का आंसर सही हुआ है। चलिए, आपका तीस में कम से कम पच्चीस के ऊपर आना चाहिए, तीस के नीचे तो बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। और तीस के नीचे आता है तो आपको हर हाल में अपनी मेहनत को बढ़ाना चाहिए। अगर दो घंटा पढ़ रहे हैं, चार घंटा पढ़ रहे हैं, छः घंटा पढ़ रहे हैं, तो सीधे आप लोग अब आठ घंटा पढ़ना शुरू कर दीजिए, क्योंकि बस एक डेढ़ महीने का बात है। यदि आप लोग एक डेढ़ महीने अच्छे तरीके से मेहनत कर देंगे तो आपका ज़िंदगी भर यह चीज़ काम आएगा। चलिए, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि इनमें कौन मानव जनित आपदा है? इसमें कौन मानव जनित आपदा है जो कि मानव के द्वारा जनित किया जाता है? सांप्रदायिक दंगे के आतंकवाद की रेल दुर्घटना के उपयुक्त सभी। तो ध्यान रखिएगा पंद्रह का डी नंबर ऑप्शन सही होगा कि इनमें से जितने सारे भी घटना है सभी मानव जनित आपदाएं हैं। ठीक है, पंद्रह का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की ग्रामीण आबादी कितना है? बिहार की ग्रामीण आबादी यानी कि बिहार में कितनी प्रतिशत आबादी गाँव में निवास करती है 2011 की जनगणना के अनुसार? बताइए सोलह का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान रखिएगा अट्ठासी दशमलव सात जीरो प्रतिशत आबादी बिहार की ग्रामीण आबादी है, यानी कि गाँव में निवास करती है। सोलह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन है सत्रह नंबर क्वेश्चन कि भूकंप से पृथ्वी पर पहुंचने वाली सबसे पहली तरंग को क्या कहते हैं? ठीक है, भूकंप से पृथ्वी पर पहुंचने वाली सबसे पहली तरंग को क्या कहते हैं? तो आप सभी लोग ध्यान रखिएगा कि भूकंप से पृथ्वी पर पहुंचने वाली सबसे पहली तरंग को एल तरंग कहते हैं। सत्रह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि भारतीय लोकतंत्र के कितने अंग हैं? भारतीय लोकतंत्र के कितने अंग हैं? दो की, तीन की, चार की, पाँच। तो ध्यान रखिएगा भारतीय लोकतंत्र के कुल तीन अंग हैं। अठारह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन है कि एक देश इसलिए गरीब है क्योंकि वह गरीब है, यह कथन किस अर्थशास्त्री का है? ठीक है, एक देश इसलिए गरीब है क्योंकि वह गरीब है। तो ध्यान रखिएगा उन्नीस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। यह कथन रेगनर नर्क्स का ही है। उन्नीस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बीसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वर्तमान समय में विश्व व्यापार संगठन के कुल कितने सदस्य देश हैं? वर्तमान समय में विश्व व्यापार संगठन के कुल कितने सदस्य देश हैं? तो ध्यान रखिएगा एक सौ बासठ देश हैं जो कि विश्व व्यापार संगठन से जुड़े हुए हैं। बीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अब अगला नंबर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्कीस कि लोकतंत्र के सामने सबसे बड़ी चुनौती क्या है? लोकतंत्र के सामने सबसे बड़ी चुनौती क्या है? तो ध्यान रखिएगा लोकतंत्र के सामने सबसे बड़ी चुनौती है कि लोकतंत्र को सशक्त बनाना, यानी कि इक्कीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बाईसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी की सतह पर के केंद्र का क्या नाम है? ठीक है, भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी की सतह पर के केंद्र का क्या नाम है? तो ध्यान रखिएगा उस केंद्र को कहते हैं आधि केंद्र, यानी कि बाईस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अब अगला नंबर क्वेश्चन है कि उत्पादन एवं आय गणना विधि आर्थिक दृष्टिकोण से क्या है? उत्पादन एवं आय गणना विधि है जो कि आर्थिक दृष्टिकोण से क्या है? तो ध्यान रखिएगा, आर्थिक दृष्टिकोण से सहज भी है, वैज्ञानिक भी है और व्यवहारिक भी है, इसलिए तेईस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि भारत में कितने प्रतिशत भूमि भूकंप प्रभावित है? भारत में कितने प्रतिशत भूमि भूकंप प्रभावित है? तो ध्यान रखिएगा, भारत में छप्पन प्रतिशत भूमि भूकंप प्रभावित है, चौबीस का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नांकित में कौन प्राकृतिक आपदा है? निम्नांकित में कौन प्राकृतिक आपदा है? आग लगना की बम विस्फोट की रासायनिक दुर्घटना के भूकंप। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, आग लगना मानव जनित आपदा है, बम विस्फोट मानव जनित आपदा है, रासायनिक दुर्घटना मानव जनित आपदा है, लेकिन जो भूकंप है वो वह प्राकृतिक आपदा है, इसलिए 25 का डी नंबर ऑप्शन ही सही हो जाएगा। चलिए अब 26 नंबर क्वेश्चन है, किस क्षेत्र को द्वितीयक क्षेत्र कहा जाता है? ठीक है, द्वितीयक क्षेत्र किस क्षेत्र को कहा जाता है? तो उद्योग क्षेत्र को द्वितीयक क्षेत्र कहा जाता है, 26 का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, उद्योग क्षेत्र को द्वितीयक क्षेत्र कहा जाता है। प्राथमिक क्षेत्र के बारे में बताए थे कि कृषि, पशुपालन, मत्स्य पालन यह सभी प्राथमिक क्षेत्र में आता है। तो ध्यान रखिएगा, जो कृषि क्षेत्र हो जाता है वह प्राथमिक क्षेत्र में आ जाता है, द्वितीयक क्षेत्र में उद्योग क्षेत्र आ जाता है और तृतीयक में सेवा क्षेत्र आ जाता है। हम आपको तीनों के बारे में बताए थे, प्राथमिक में कृषि, द्वितीयक में उद्योग और तृतीयक में सेवा क्षेत्र। आप लोग ध्यान रखिएगा, लेकिन यहाँ पर द्वितीयक क्षेत्र पूछ रहा है तो उद्योग क्षेत्र हो जाएगा छब्बीस का सी नंबर ऑप्शन। चलिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि बिहार में कितने प्रमंडल हैं? ठीक है, बिहार में कुल कितने प्रमंडल हैं? तो ध्यान रखिएगा, बिहार में कुल नौ प्रमंडल हैं, सत्ताईस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। बिहार में कुल कितने प्रमंडल हैं? तो बिहार में नौ प्रमंडल हैं। चलिए अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि राष्ट्रीय आय का सृजन होता है। बताइए, राष्ट्रीय आय का सृजन किसके द्वारा होता है? उपभोग के द्वारा कि विनिमय द्वारा कि वितरण द्वारा कि उत्पादक क्रियाओं द्वारा? तो ध्यान रखिएगा, राष्ट्रीय आय का सृजन उत्पादक क्रियाओं द्वारा होता है। अट्ठाईस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब उनतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें किस देश में अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है? ठीक है, यहाँ पर चार देश का नाम दिया गया है, इनमें से किस देश में अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है? तो ध्यान रखिएगा, भारत, अमेरिका, इंग्लैंड, यानी कि इनमें से सभी, यानी कि भारत में भी अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है, अमेरिका में भी अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है, इंग्लैंड में भी अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है, यानी कि डी नंबर ऑप्शन सही होगा, इनमें से सभी। चलिए अब सबसे लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तीस, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार की साक्षरता दर कितनी है? 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की साक्षरता कितनी है? तो ध्यान रखिएगा 2011 के अनुसार इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत साक्षरता बिहार की है, तीस का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए, तो कुल यही तीस क्वेश्चन था जो कि आपको इस लाइव टेस्ट में देखना था, जिसमें कि बताए गए सारे क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सारे क्वेश्चन बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, इसलिए आप लोग एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। तो चलिए, आपको यह वीडियो कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और साथ ही साथ बताइएगा कि आपका कितना क्वेश्चन का आंसर सही हुआ। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जितना अधिक से अधिक हो सके लाइक करिए, अपने दोस्तों के बीच अधिक से अधिक शेयर करिए और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, सारे लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
तो चलिए फिर मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में कुछ इसी प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।